DC की Superhero फिल्म Shazam का Sequel हो चुका है रिलीज हिंदी, इंग्लिश और अदर रीजनल लैंग्वेजेस में। और मैंने देखी ये फिल्म हिंदी 2D में, क्योंकि 3D में अवेलेबल ही नहीं थी। बाकी कैसी है ये मूवी, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। सबसे पहले अगर मैं इसे इसके फर्स्ट पार्ट से ही कंपेयर करूं तो मुझे पर्सनली इसके सेकंड पार्ट में यानी Shazam Fury of the Gods में ज्यादा मजा आया, क्योंकि इसमें पहले पार्ट से ज्यादा पावर है, पहले पार्ट से ज्यादा ह्यूमर है और पहले पार्ट से ज्यादा स्ट्रॉन्ग स्टोरी लाइन भी है। Don't worry, negative points भी है, बट उसके बारे में लास्ट में बात करेंगे। देखो, ये एक Shazam मूवी है तो ये सिर्फ एक Superhero movie नहीं बल्कि कॉमेडी Superhero movie है। और इस फिल्म का ह्यूमर इतने गजब अंदाज में पेश किया है, स्पेशली अगर आप इसे हिंदी में देखोगे तो भाई साहब थिएटर में लोग हंसे जा रहे हैं, हंसे जा रहे हैं और हंसते ही जा रहे थे। सो, जिन्होंने भी इसका हिंदी ट्रांसक्रिप्शन लिखा है, बहुत बढ़िया। बात अगर स्टोरी की करें तो Billy Batson जो Shazam की पावर से हीरो बन चुका है एंड लास्ट पार्ट में उसने अपने फैमिली को भी Super Hero बना दिया था और लास्ट पार्ट में ही उसने वो पावर वाली छड़ी भी तोड़ दी थी, जिसकी वजह से हो गई है गड़बड़। तो एटलस की बेटियां धरती पर आई है अपनी पावर्स को वापस लेने, पर उनका इरादा एग्जैक्टली क्या है वो आपको फिल्म में देखने को मिलेगा। अब Billy Batson Shazam पावर्स को वापस देने के लिए यस बोलता है कि नो, वो तो आपको फिल्म में ही देखने को मिलेगा। पर डेली लाइफ के सिंपल सवालों के यस और नो में जवाब देकर आप डेली पैसा कमा सकते हो Trago पर। इवन जीती हुई अर्निंग्स आप यूपीआई के थ्रू तुरंत विड्रॉ भी कर सकते हो। जैसे सवाल है कि क्या इंडिया ऑस्ट्रेलिया को हरा सकेगी? करंट ट्रेंड को देखते हुए मुझे लगता है यस, और Trago पर मैंने यस सिलेक्ट करके हजार रुपए इन्वेस्ट कर दिए। Trago app पर न्यूज एंड स्पोर्ट्स के अलावा मूवीज पर भी सवाल है, जैसे कि क्या Shazam 2 movie सुपरहिट होगी? आप यस और नो में जवाब देकर सही प्रेडिक्शन करके प्रॉफिट कमा सकते हो। फर्स्ट रिचार्ज पर आपको 20% के कैशबैक के साथ साथ Trago के लीडर बोर्ड पर एक दिन में सबसे ज्यादा प्रॉफिट बनाने वाले टॉप तीन लोगों को मिलेंगे प्राइजेस। जैसे पिछले लीडर बोर्ड के विनर दीपक राठौड़ ने स्मार्टफोन जीता। तो जाओ डिस्क्रिप्शन के लिंक पर क्लिक करके Trago पर साइन अप करो और मेरा कूपन कोड Shazam यूज करके पच्चीस रुपए तक का बोनस भी पाओ। जाओ। फिल्म के स्टोरी को एक नॉर्मल सुपर हीरोइक मूवी की तरह ही बिल्डअप किया गया है। पहले विलन्स को सेटअप किया, फिर सारे Super Hero की पावर्स दिखाकर उन्हें सेटअप किया एंड इसी बीच में स्मार्टली फर्स्ट पार्ट की कहानी का भी रिवीजन कराकर दिखा दिया और पता भी नहीं चला। फिल्म की लेंथ दो घंटे दस मिनट की है और पूरे दो घंटे दस मिनट आपको जरा भी बोरियत महसूस नहीं होगी। ये एक Superhero movie है और Super Hero movie वाले सारे एलिमेंट इसमें भर भर के डाले गए हैं। फिल्म में एक कैमियो भी है जो क्लाइमैक्स में आता है, आती है, पर क्या फायदा। DC या Warner Brothers वालों का ये फंडा मेरे पल्ले तो नहीं पड़ रहा कि कैमियो का ही ऑफिशियल क्लिप रिलीज कर दिया एज अ टीवी स्पॉट। और जब वो सीन चल रहा था तो क्लाइमैक्स का मजा तो वैसे भी खराब हो जाता है, क्योंकि वो तो सीन आपने ऑलरेडी टीवी स्पॉट में दिखा दिया। और एक और चीज मैंने नोटिस की कि Billy Batson ऑफिशियली भी थोड़ा बड़ा हो चुका है, समझदार हो चुका है, 18 साल का होने वाला है। तो अब जब वो Shazam बनता है तो उसमें फिर भी बचकानी हरकतें कैसी बची रहती है। खैर, इस निगेटिव पॉइंट्स का कोई मतलब नहीं रह जाता अगर आप थ्रू आउट मूवी को एंजॉय करते हो। फिल्म का फर्स्ट हाफ काफी बढ़िया और ह्यूमर से भरा हुआ है, सेकंड हाफ मारधाड़ और फुल टू सुपर हीरो गिरी से भरा हुआ है और क्लाइमैक्स मुझे सबसे ज्यादा बढ़िया लगा। इवन ये बोलने में मुझे कोई दिक्कत नहीं है कि DC की Shazam 2 मूवी DC के ही ब्लैक एडम से ज्यादा अच्छी निकलकर सामने आई है। लास्ट में बहुत सारे क्रीचर्स दिखाए जाएंगे जिनका सीजीआई और वीएफएक्स काफी अच्छा था। बाकी ओवरऑल अगर बात करूं तो जिस तरीके से इस मूवी को ह्यूमरस अंदाज में पेश किया गया है, ये एक फैमिली एंटरटेनर बन जाती है। बच्चे, जवान, बूढ़े सारे एक साथ मिलकर भी इस फिल्म को देखने जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हाँ, फर्स्ट पार्ट देखना बहुत जरूरी है, तभी इस मूवी को समझ पाओगे। और अगेन मूवी खत्म हो जाने के बाद इसमें एक मिड क्रेडिट एंड एक एंड क्रेडिट है, तो उठ मत जाना, बैठे रहना ताकि आगे आने वाली मूवी का भी हिंट आपको मिल सके। मेरी तरफ से इस फिल्म को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स और मेरे डिस्क्रिप्शन के लिंक से Trago पर विजिट करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।